Dear friends, brother and sister, आज मैं पुनः आपके सामने एक ऐसा विषय बिंदु लेकर आया हूँ जो सोशल anthropology के विवाह चैप्टर से है। जनजातियों में विवाह साथी चुनने के जो प्रकार हैं उसमें यह सातवां नंबर है, marriage by mutual consent या elopement. हिंदी में इसे सहमति या सहपलायन विवाह के नाम से जाना जाता है। चलिए बिंदु की ओर चलते हैं। सहमति या सहपलायन विवाह क्या है, अर्थात marriage by mutual consent क्या है। तो इस प्रकार के विवाह का आधार पारस्परिक सहमति और सहपलायन है। जैसा कि मैंने बोर्ड में लिखा हूं, आप उसको देखिए, स्क्रीनशॉट कीजिए, सुनिए और शेयर और सब्सक्राइब कीजिए। यदि किसी जनजातीय समाज में युवक अथवा युवती एक दूसरे से प्रेम करते हैं और उनके माता-पिता के द्वारा उनके इस पारस्परिक प्रेम का विरोध किया जाता है, तो दोनों एक साथ गांव से भागकर किसी अन्य बस्ती में या जंगल में चले जाते हैं और तब तक वापस नहीं लौटते हैं जब तक कि उनके माता-पिता विवाह के लिए तैयार ना हो जाएं। कभी-कभी वे दोनों अपने गांव में तब तक नहीं आते जब तक कि उनके बच्चे ना हो जाएं। बच्चे के साथ अपने गांव वापस लौटने पर दोनों को थोड़ा सा दंड देकर विधिवत रूप से दंपति के रूप में स्वीकार कर लिया जाता है। इसे ही इलोप प्रथा अर्थात elopement के नाम से जाना जाता है। अब दोस्तों एग्जाम्पल की ओर चलते हैं, उदाहरण की ओर। यह जो सहमति या सहपलायन विवाह है वो कौन-कौन से जनजातीय समाज में किस-किस रूप में पाए जाते हैं। चलिए एग्जाम्पल वन की ओर चलते हैं दोस्तों कि कुरनई जनजाति में अधिकतर युवक युवतियां सहपलायन विवाह करते हैं। सहपलायन करते हुए यदि वे पकड़े जाते हैं तो उन्हें बहुत मारा पीटा जाता है, कभी-कभी तो उन्हें जान से भी मार दिया जाता है।
एग्जाम्पल दो की ओर चलते हैं दोस्तों। चीनी समाज में C H E Y E N N E चीनी चीनी समाज में भाई को यह अधिकार होता है कि वह अपने बहन का विवाह अपनी इच्छा अनुसार किसी भी व्यक्ति से कर दे। ऐसे में यदि बहन किसी प्रेमी के साथ सहपलायन कर लेती है तो उसे विवाह की स्वीकृति मिल जाती है। यदि उसका भाई किसी व्यक्ति को अपना बहन देने का वायदा कर लेता है और उसकी बहन किसी दूसरे युवक के साथ सहपलायन कर लेता है तो ऐसी स्थिति में उस चीनी भाई की सामाजिक प्रतिष्ठा को काफ़ी धक्का लगता है। ऐसे में अनेक चीनी भाई आत्महत्या तक कर लेते हैं। चलिए अगले एग्जाम्पल की ओर चलते हैं दोस्तों कि भारत की हो जनजाति में इस प्रकार का विवाह को राजी खुशी विवाह के नाम से जाना जाता है तथा इस प्रकार के विवाह में न ही किसी प्रकार का सामाजिक संस्कार किया जाता है और न ही वधु मूल्य यानी ब्राइड प्राइस दिया जाता है। तो दोस्तों अभी मैंने हम लोगों ने देखा कि यह जो सहमति और सहपलायन विवाह है और कौन-कौन समाज में किस-किस प्रकार के समाज में किस-किस रूप में पाए जाते हैं। इस जो है सो सातवां में जो mutual marriage by mutual consent है उसमें इतना ही है। आगे हम के क्लास में अगला बिंदु जो है मैरिज बाय इंट्रूजन उस पर चर्चा की जाएगी। धन्यवाद।